जेटालाल क्यों छोड़ रहे तारक मेता सो को तो इस उड़ेक साथ बने दी और हमाँ चनल को सबस्कावस से का लेवर बेलेफ को अलब से लेक अनास के हर एक सोस्कावड आप तक पुसेगे तो चल मैं आपको बताता हूँ अभी ऐसा एकुछ ट्रैक तारक मेता सो में भी चल रहा जिसमें दिखा जा रहा है कि जेटालाल हेदराबाच जा रहा है मतलब कि इस्सों से जेटालल काफी कुछ टायम तक ब्रेक लेने वाले फिर फैंस के बीच में भी काफी उसुकता रहती है कि कभी ये वापस आएंगे या फिन नहीं आएंगे वैसे बता जा तो इस तरह की स्टोरी पहले भी तारक मेता सो में देखने को मिल चुकी क्योंकि तारक मेता सो में काफी कुछ स्टोरी है रिपीट हमसे को देखने को मिलती रहती क्योंकि हाला कि इस्सों के बास अभी कोई भी स्टोरी नहीं होने की वरसे वो काफी कुछ पुराने स्टोरी को रिक्रेट करने की कोशिस कर रहा है कभी जेटालाल के साथ कभी तारक मेता के साथ और भी काफी साल लोग के साथ अभी नए नए स्टोरी को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है जैसे इस्सों में एक नए नए स्टोरी को रिक्रेट करने की कोशिस कर दी तो वैसे फैंस इसों को देखना नहीं चाते हैं हर टाम पर पोपट लाल का ट्रैक दिखाने के बाद भी इस समय पोपट लाल की साधी नहीं करवाई जाती है अब यही सिच्वेशन जेटा लाल के साथ भी हुई है अगर उनको कुछ भी दिखाना होता है तो जेटा लाल या फिर तारक मेदा पर वो डाल देते हैं अब जब यह हिदराबाद वाला ट्रैक चल रहा है तो यह काफी टाइम तक चलेगा अब इसका यह मतलब नहीं है कि वो सो से क्यूट हो जाएंगे सो के स्टोरी के वरसे दिखाने का प्रहतना करेंगी कि यह काफी टाइम बाद यह लोटने वाले अब जयसे ही ट्रैक खतम हो जाये तो वेस्से को को जेथाल न भी देखने को मिल सकते हैं बाकी अब ही के लिए तो जेथालल 100 को नहीं चोड़ रहा है लेकिन ट्रैक एसा ही चल रहा है जिस वरसे फैंस की बिच में काफी कुछ बना हुआ है लेकिन क्या पता फ्यूचर में इस सोच से वो भी छोड़ दे बाकि अगर आपको वीडियो पसंद आये हो तो पसंद लाइक कर जिएगा और हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तब तक के लिए जय हिंज बरत